आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें प्रश्न दिया है कि निम्नलिखित को रासायनिक और भौतिक परिवर्तनों में वर्गीकृत कीजिए। हमें दिया हुआ है वैद्युत तरंग का जल में प्रवाहित होना तथा उसका हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैसों में विघटित होना, ये जो कि यहाँ पर बताना है कि कैसा परिवर्तन है, भौतिक परिवर्तन है या रासायनिक परिवर्तन है। तो देखिए यहाँ पर अगर बात करें कि जब वैद्युत तरंग जो कि उसका जल में प्रवाहित यानी कि वहाँ से हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैसों में उसका विघटित होना, तो ये जो कि एक रासायनिक जो कि अभिक्रिया होगी, रासायनिक परिवर्तन होगा यहाँ पर। तो देखिए अगर देखें कि H two O, H two O two, H two O लेते हैं अगर, तो देखिए ये जो कि यहाँ से एच टू जो कि यहाँ पर दो जो है यहाँ पर आ जाएगा प्लस प्लस जो है ओ टू गैस। देखिए यहाँ पर दो, दो दो, दो दूनी चार यानी कि चार हाइड्रोजन जो कि यहाँ पर बैलेंस, दो ऑक्सीजन यहाँ पर बैलेंस। देखिए अब यहाँ पर बात करें कि ये जो कि एच टू ओ जो है यहाँ पर देखिए ये जो कि H two plus O two यानी कि हाइड्रोजन और ऑक्सी, ऑक्सीजन में जो है विघटित हो गया। अब देखिए यहाँ पर हाइड्रोजन जो कि प्लस वन ऑक्सीकरण अवस्था, ऑक्सीजन जो कि माइनस दो में है। यहाँ पर देखिए ये जो कि जीरो, यहाँ पर भी जीरो। तो ये देखिए प्लस वन से क्या हो रहा है यहाँ पर, ये जो कि जीरो में जा रहा है, अर्थात यहाँ पर ये अपचयन, अपचयन जो कि ऑक्सीकरण संख्या जो है क्या हो रही है, घट रही है। यहाँ पर देखिए माइनस दो से ये क्या हो रहा है, जीरो पे जा रहा है, तो ये क्या है, ऑक्सीकरण, माइनस दो से जीरो ऑक्सीकरण, ऑक्सीकरण। तो अब अगर बात करें कि यही जो है क्या हो जाएगी, ये जो कि एक रासायनिक परिवर्तन होगा, रासायनिक, रासायनिक परिवर्तन, परिवर्तन ये जो है होगा, क्योंकि पानी का जो कि जल का जब वैद्युत अपघट्य के दौरान यहाँ पर जो कि रेडॉक्स अभिक्रिया जो है परफॉर्म होगी, अर्थात ये जो कि क्या है एक रासायनिक परिवर्तन, यानी कि यहाँ पर पदार्थ जो रासायनिक गुणों तथा संगठन में प्रारंभिक पदार्थ से क्या है भिन्न है, अर्थात ये जो कि यहाँ पर नया पदार्थ ये जो कि प्राप्त हो रहे हैं, यानी कि ये क्या हो गया, रासायनिक परिवर्तन हो गया। जबकि भौतिक परिवर्तन क्या होता है, भौतिक परिवर्तन जिसमें केवल भौतिक गुणों में परिवर्तन होता है, जैसे कि अवस्था, रंग, गंध आदि। जैसे कि जल जो है बर्फ बन गया, बर्फ जो कि वाष्प में परिवर्तित हो गया, तो वो जो कि क्या है, वो जो है होती है भौतिक परिवर्तन। लेकिन यहाँ पर ये अगर बात करें तो ये जो कि क्या है एक रासायनिक परिवर्तन है, और यही जो कि यहाँ से इस प्रश्न का उत्तर होगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।